अभ्यासत्तर उपसभापती महोदया हमारे देश के जो बैग्यानिक हैं और वे प्रदोग की के छेत्र में लगे हुए हैं, उनके संबंध में अक्सर समचार पत्रों में पढ़ने को मिलता है कि वे कई कारणों से देश को छोड़कर विदेश में जाकर बस जाते हैं मैं भारत सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ कि इन कारणों की जाच होनी चाहिए कि क्यों हमारे बैग्यानिक आत्महत्या कर लेते हैं या विदेशों में जाकर बस जाते हैं अपने विज्ञान के काम में विदेश में रहना चाहते हैं इस देश में नहीं रहना चाहते हैं इन सब्दों के साथ मैं एक बार फिर सारे बैग्यानिकों के प्रती प्रोदोग की के छेत्र में काम करने वाले बैग्यानिकों और कर्मचारियों के प्रती और उनके साथियों के प्रती अभार प्रकट करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि हमारे देश के बैज्ञानिक इस देश को आत्मनिर्भरता की ओर आगे बढ़ाते रहेंगे पैरग्रफ चेन आधराणिये उप सभापती महोदया माननिये चित बसुने जो प्रताव रखा है वह सिर्फ एक राज्य के बारे में रखा है कि पस्टमी बंगाल को किस तरह बढ़ाया जाए होना यह चाहिए था कि देश के जितने पिछडे हुए राज्य हैं उनको किस तरह बढ़ाया जाए और छेत्रिये असमानताओं को किस तरह मिटाया जाए ऐसा प्रताव होता तो वह स्वागत योग्य होता मगर इन होने केवल एक ही राज्य को आगे बढ़ाने की बात कही है जो की पहले से ही बढ़ी हुई है आज से कुछ साल पहले बंगाल सबसे ज्यादा अदोगी था लेकिन जब से लेफ्ट फ्रंट सरकार वहां आई है तब से वहां का अदोगी की करण समाप्त होने लगा है पस्चमी बंगाल में मर्क्स्वादी सरकार जब से आई है तब से वहां के अदोगी की करण में बढ़ा अंतर हो गया है और तब से मदरास, गुजरात, तमिलनाडू और हरियाणा आगे बढ़े हैं वरना पहले पस्चमी बंगाल सब से आगे था हम चाहते हैं कि जितने भी पिछडे राज्य हैं खासकर राजस्थान जो सब से पिछडा हुआ है और जिसकी प्रती ब्यक्ति आए सब से कम है वहाँ भारत सरकार की अजोगी की करण में जो लागत हुई है वह सब से कम है इस प्रकार के राजियों को प्रत्साहन देना चाहिए ना कि पस्चमी बंगाल को जो की पहले से ही आगे है हमारे यहां के तमाम पुझी पती बंगाल में बैठे हुए हैं और उन्होंने वहाँ उद्योग लगा रखे हैं वह सारे उद्योग राजस्थान में आ जाएं या पुझी पती आ जाएं तो हम उसका स्वागत करेंगे यह लोग हमारे मरवारी पुझी पतीयों को वहां खिच कर ले गए हैं और फिर भी भारत सरकार से कहते हैं कि पस्चमी बंगाल की उपेच्छा हो रही है भारत सरकार ने पस्चमी बंगाल को आगे बढ़ाने में जितना प्रयत्ना किया है वह स्वागत योग्या है हमारी तो भारत सरकार से सिकायत है कि आपने पस्चमी बंगाल को ज्यादा दिया है और दूसरे राज्य जैसे बिहार उत्तर प्रदेश राजस्थान को पिछडा रखा है अतह उनके बिकास की ओर ज्यादा ध्यान देना चाहिए राजस्थान में गरीवी की सतह से नीचे 50 प्रतीसत लोग हैं जहां लगतार अकाल पड़ता है वहां की हालत दैनिये है वहां पर और ज्यादा अदोगी की करण होना चाहिए